Hello everyone, welcome to thestudent. ALP 2024 के Weekly studyplan में इस वीक में हम लोग तीसरे वीक का स्टडी प्लान देखेंगे। दो वीक का स्टडी प्लान मैंने अब तक अपलोड किया हुआ है और बहुत सारे लोग दो वीक तक का स्टडी प्लान अब तक कंप्लीट कर चुके हैं। इस वीक में जो पिछले दो वीक का जो प्लान था उसमें मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को करने के लिए कहा था, तो इस वीक भी आपको दस प्रीवियस ईयर पेपर मिनिमम करने हैं। नेक्स्ट वीक से हम इसको थोड़ा सा कम कर देंगे, दस को मैं कम से कम पाँच या छः तक रखूँगा, क्योंकि अब तक तीन वीक में आपने थर्टी प्लस अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लिया है तो अभी तक आपको आइडिया लग गया होगा कि एलपी के जो पहले आए हुए पेपर थे और ग्रुप डी के जो क्वेश्चन पेपर थे कैसे चेंजेज हुए हैं साइंस को लेकर के, तो ये सारी चीज़ों का आपको आइडिया लग गया होगा और आपको क्वेश्चन का जो पैटर्न्स है ये सारी चीज़ें अब तक पता चल जाएंगी। इस वीक में तो कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद से हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को थोड़ा सा कम करेंगे और सिलेबस को मैं थोड़ा सा बढ़ाऊंगा। तो अभी इस वीक में तो आपको दस प्रीवियस ईयर पेपर करने ही करने हैं। इस वीक में मैथमेटिक्स में परसेंटेज चैप्टर को आपको कंप्लीट करना है। दो सौ क्वेश्चन या डेढ़ सौ क्वेश्चन के आसपास भी अगर आप करते हैं तो ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। इसमें जो टाइप के क्वेश्चन आते हैं, जैसे भिन्न के आधार पे, अनुपात, कार्य और समय के आधार पे जो परसेंटेज से क्वेश्चन बनते हैं, जनसंख्या और चुनाव के आधार पे जो क्वेश्चन बनते हैं, खपत एवं आय, उत्तीर्ण और अनुत्तीर्ण के आधार पे बहुत सारे टाइप के इसमें क्वेश्चन आते हैं। तो हर एक टाइप के आपको क्या करना है, कम से कम पाँच से छः क्वेश्चन को आपको सॉल्व करके रखना है और एक या दो टाइप का क्वेश्चन आपको, मतलब हर एक टाइप से दो क्वेश्चन मिनिमम आप अपने नोट्स में भी ज़रूर लिख करके रखिएगा। अगर आपके पास नोट्स पहले से है तो आप इस चीज़ को स्किप कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके नोट्स में कोई नया क्वेश्चन ऐड हो रहा है, जैसे आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को अगर आप देख रहे हैं तो उसमें से आप ज़रूर नोट डाउन कर लीजिएगा। कई लोग मैथमेटिक्स के लिए अगर जिनके पास भी अगर बुक नहीं है तो आप किरण पब्लिकेशन का जो यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ ये आप खरीद सकते हैं, मार्केट में अवेलेबल है, या फिर आप चाहे तो आप ऑनलाइन भी इसको ले सकते हैं। इसमें जो रेलवे में आए हुए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं वो आपको इसमें देखने को मिल जाएगा और इसी के आधार पर मैं चैप्टर वाइज क्वेश्चन को इसमें दे भी रहा हूँ और इसमें टाइप वाइज क्वेश्चन भी आपको दिया हुआ है, तो यहाँ से आप इसको कवर कर सकते हैं। इसके अलावा भी अगर आपके पास कोई बुक है तो आप उससे भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। नेक्स्ट है रीजनिंग में इस वीक में आपको मैथमेटिकल ऑपरेशन से रिलेटेड पचास साठ क्वेश्चन भी अगर आप कर लेंगे तो आपका काम हो जाएगा। क्योंकि देखिए रीजनिंग में मैं उतना ज़्यादा प्रेशर आपको नहीं कह रहा हूँ कि एकदम आप इस पर ज़्यादा समय दीजिए, क्योंकि जो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप इसमें करते हैं तो इसमें अगर आप दस पेपर कर रहे हैं तो आपका उसमें रीजनिंग बहुत अच्छे से रिवीजन भी होता है और आपको वैरायटी ऑफ जो क्वेश्चन है वो आपको देखने को मिलता है। तो जो मेन उसमें से देखा जाए तो रीजनिंग में आप पाँच से छः चैप्टर भी अगर आप कवर करते हैं जो पढ़ने लायक होता है, बाकी कुछ चैप्टर ऐसे होते हैं आप बिल्कुल भी अगर नहीं पढ़े हैं तो क्वेश्चन जो पूछा गया है सिंपल अपना लॉजिक लगा करके भी वो क्वेश्चन आसानी से आप कर ले जाते हैं, जैसे मिरर इमेज हो गया और वाटर इमेज वाले क्वेश्चन हो गए, तो ये सब क्वेश्चन के लिए तो आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर इसमें से कोई क्वेश्चन आता है तो आप आसानी से इसको कर पाते हैं।
कुछ होता है कभी पैटर्न वाले क्वेश्चन होते हैं, वो भी अगर आपका कहीं से छूट गया है जो चैप्टर वो, लेकिन आप वहाँ से भी क्वेश्चन को देख करके उसको कर पाते हैं। वो कैसे होता है, जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखते हैं, टेस्ट सीरीज सॉल्व करते हैं, तो वहाँ से आपका रिवीजन रीजनिंग का तो हो ही जाता है। लेकिन कुछ चैप्टर हैं जो मैं इसमें हर एक Weekly Study Plan में इंक्लूड करता रहूँगा, जो आपका पहले से कंप्लीट हो जाए। तो मैथमेटिकल ऑपरेशन से रिलेटेड जो क्वेश्चन है, जैसे प्लस को माइनस में कन्वर्ट कर दिया जाता है और मल्टीप्लाई को डिवीजन में कन्वर्ट करके जो एक इक्वेशन दिया रहता है तो उसको सेटिस्फाई करना रहता है चार ऑप्शन में से। तो इस तरह के क्वेश्चन आपने देखा भी होगा जो अभी तक आपने फॉलो पढ़ा होगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। तो उस तरह के क्वेश्चन आप करिएगा, पचास साठ क्वेश्चन अगर आप कर लेते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा प्रैक्टिस आपकी अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट है जीके और करंट अफेयर में। देखिए करंट अफेयर आपका नवंबर और दिसंबर 2023 का कंप्लीट करना है। पिछले दो वीक में मैंने कहा था जनवरी और फरवरी का, अब फरवरी ख़त्म हो गया है, मार्च जब ख़त्म होगा तो उसके बाद से मार्च का कंप्लीट करने के लिए कहेंगे। इससे पहले मैं कह रहा हूँ कि आपको 2023 के भी अब थोड़ा सा पीछे करके आप करंट अफेयर आपको पढ़िएगा। अगर देखिए जी किसी के पास मैगजीन नहीं है, जैसे मान लीजिए घटना चक्र, रुक्मिणी, स्पीडी, यू यूट्यूब से भी आप सहारा ले सकते हैं। तो इतने अलावा, इसके अलावा अगर आपके पास कुछ है ही नहीं, अगर आप बिल्कुल भी नहीं खरीदे हैं मैगजीन, तो आप यूट्यूब का सहारा लीजिएगा, वहाँ से आप पढ़ सकते हैं। पीडीएफ भी आप चाहे तो यूट्यूब से बहुत सारे चैनल्स हैं वो जो अपने टेलीग्राम पे या फिर अपने एप्लीकेशन पे प्रोवाइड कराते हैं, तो वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर उनकी जो पढ़ाए हुए चीज़ें हैं उस मंथली मैगजीन का जो मंथली जो वीडियो है उसमें से आप नोट डाउन करके इंपॉर्टेंट जो करंट अफेयर है उसको लिख करके रख सकते हैं। करंट अफेयर का जो वेटेज है इस बार आपको सी बी टी वन में बहुत अच्छे से देखने को मिल रहा है, तो आप सीट कम होने के कारण आप इसको स्किप नहीं कर सकते। जनरल नॉलेज ये सारी चीज़ें तो सी बी टी टू में नहीं है ए एल पी के, तो इसको आप स्किप मत करिएगा। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं, अभी क्या है कि टेक्नीशियन की वैकेंसी रिलीज हो चुकी है और इसका पेपर का पैटर्न भी रिलीज हो गया है, तो टेक्नीशियन में एक ही पेपर हो रहा है, तो उसमें तो ये सारी चीज़ें जीके और करंट अफेयर इंक्लूडेड है और उसी से आपका मेरिट भी बनेगा। तो जो लोग आईटीआई किए हुए हैं और एएलपी फॉर्म भर रहे हैं तो वो लोग तो जीके और करंट अफेयर स्किप नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आपका मान लीजिए एएलपी में अच्छा हो जाता है, टेक्नीशियन में जाना चाहते हैं, तो टेक्नीशियन का पेपर जब देंगे तो ये पोर्शन तो आपका स्ट्रांग होना ही होना चाहिए, तो इसको आप स्किप मत करिएगा, करंट अफेयर को अच्छे से पढ़िए। नेक्स्ट है जीके में अगर मैं कहूँ तो कंपनियों, सीईओ और एमडीज़ के नाम आपको इस वीक में आपको याद रखने हैं, भारत और विश्व के सारे लोगों के जो करंट में है। उसके बाद से जो प्रमुख संस्थान है और उनके मुख्यालय के नाम, जैसे यूनाइटेड नेशन के जो जितने भी संस्थान हैं उनका G twenty, ASEAN, BRICS, OPEC और इस तरह से रिलेटेड आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे या फिर गूगल पे भी सर्च करेंगे तो बहुत सारे इंस्टीट्यूशन का नाम आपका आएगा और उसके जो हेडक्वार्टर्स हैं, उसके जो प्रमुख जो हेड हैं उनका आप नाम लिख करके रख लीजिएगा। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है और हर एक पेपर में एक दो क्वेश्चन इसमें से पूछा जाता है। जनरल साइंस में इस वीक फिर से 300 क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको रेलवे से जो प्रीवियस ईयर आए हुए क्वेश्चन हैं उनको करना है इसमें से। उसके अलावा नाइन्थ का जो एन सी ई आर टी है उसमें चैप्टर पाँच जीवन के मौलिक इकाई और छः ऊतक टिश्यूज़ आपको पढ़ के रखने हैं। और लाइट चैप्टर इसमें इस बार कंप्लीट करना है, रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन से रिलेटेड, लेंस से रिलेटेड जो इमेज बनता है, इमेज का फॉर्मेशन से रिलेटेड, और मिरर का जो इमेज फॉर्मेशन है वो कॉन्सेप्ट आप सीख लीजिएगा। उसके अलावा न्यूमेरिकल्स भी इसमें से आते हैं। मैं अभी आ, कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैं कर रहा था तो उसमें लाइट से भी न्यूमेरिकल्स पूछे गए हैं सी बी टी वन में, तो आप इसको याद रखिएगा। इसका जो इमेज फॉर्मेशन से रिलेटेड और मिरर इमेज और लेंस, मिरर फार्मूला और लेंस फार्मूला से रिलेटेड न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं, तो इसको आप अच्छे से कवर करिएगा। टेस्ट सीरीज आपको एक देना है सी बी टी वन के पैटर्न पे आधारित। कोई भी टेस्ट सीरीज अगर आप फॉलो कर रहे हैं उसमें से एक टेस्ट सीरीज आप हर एक वीक में ज़रूर दीजिए। नेक्स्ट वीक से मैं बता रहा हूँ कि आपको जो प्रीवियस ईयर पेपर है उसको मैं कम करूँगा और इसमें से अब मैं जो टेक्निकल का जो पोर्शन है पार्ट बी में जो पूछा जाता है, जो क्वालिफाइंग है ALP के लिए, वो मैं एक एक चैप्टर अब इंक्लूड करूँगा। बेसिकली मैं electrician जो ट्रेड है उसके चैप्टर्स मैं इंक्लूड करूँगा। और इसके अलावा जैसे मान लीजिए कोई अदर किसी का आ, कोई अदर ट्रेड है तो जो मैं electrician का कोई एक चैप्टर इसमें इंक्लूड कर रहा हूँ, पहले मैं बेसिक चैप्टर से इंक्लूड करूँगा। तो आप लोगों का किसी का मान लीजिए डीजल मैकेनिक है या फिर किसी का फीटर है, तो आप लोग उसके जगह पे अपना कोई चैप्टर आप इजी चैप्टर अपने से उस उस वीक में टारगेट में रख सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है सभी का सभी ट्रेड का एक एक चैप्टर मैं लिखूँ। तो अगर मैं electrician का कोई एक इजी चैप्टर लिख रहा हूँ तो आप अपने ट्रेड में से कोई एक चैप्टर लिख लीजिएगा, जो कि मैं नेक्स्ट वीक से इसको इंक्लूड करूँगा, क्योंकि वो पेपर सिर्फ क्वालिफाइंग है। तो मैं चाह रहा हूँ सी बी टी वन से पहले कम से कम पचास परसेंट के आसपास जो उसका ईजी चैप्टर्स है वो कंप्लीट हो जाए आपका। बाकी जितने भी लोग thestudent के टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो मैं लिंक नीचे दे दे रहा हूँ, वहाँ से जाकर के आप जुड़ सकते हैं। बहुत सारे लोग उसमें अपने जो डाउट्स रहते हैं वो पूछते रहते हैं, जो पीडीएफ है वो वहाँ पे मिल जाती है, तो आप लोग वहाँ से जा कर के जुड़ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, all the best.